एलो फ्रेंड्स सो जैसे कि आप सब ने रिक्वेस्ट किया था कावी सारे बच्चों ने कमेंट सेक्शन में लिखा कि इंग्लिश मेडियम बच्चों के लिए भी मैं कंटेंट क्रेट करूँ सो उसी को मद्दे नजर रखते हुए मैंने करेंट किया है अगर इसका रश्पोंस अच्छा रहता है तो मैं सीरीज को करूंगा इसमें फोक डिटी में हम सबसे पहले गोगाजी के बारे में पढ़ेंगे आपको पता है गोगा जी पांच पीरों में से एक है मैं इसमें इंग्लिश औं हिंदी दोनों लेंग्विज के य ये सुविदा जनक्रय चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे इन बात कर लें फोग डीटी होते को ने भी मतलब ऐसा निया जैसे हम भगवान देखते हैं राम भगवान क्रिश्न भगवान उस टाईप के बाइन नहीं होते हैं यह बेसिकली थे तो इंसानी लेकिन इन्होंने कुछ ऐसे कर्म किये कुछ अच्छे कर्म किये जिससे लोगों को प्रेड़ना मिली लोगों में जागरती आई और socio-religious reforms हुए आप सोचे 13th century, 12th century उस टाइम कितनी रूडियां थी उन सबको इन्होंने ब्रेक किया इसलिए इनको हम लोग देवता के रूप में पूछते हैं अब हम बात करते हैं कि राजस्थान में जो सबसे famous जिनको पांच पीर बोला जाता है वो लोग देवता कौन से हैं तो इसके लिए एक पंक्ती आती है पाबू हडबू रामदे, मांगलिया मेहा, पांचो पीर पधार्जो, गोगाजी जेहा सबसे पहले मैं आपसे बोलना चाहूँगा कि आप प्लीज नोट्स बना लीजिए इसके क्योंकि बहुत important है जो भी मैं बताने जा रहा हूं सारे points आप examination में पूछे जा चुके हैं तो आप सभी को एक notebook में note कर लीजिए ताकि आपके examination में आपको फायदा मिले तो यहां पे five peers of Rajasthan की बात की गई है कौन-कौन है पाँच फीर पाबु जी हर्भु जी रामदेव जी मांगलिय मेहा जी फिर आप क्या आता है गोगा जी ठीक है तो यह पाँच पीर है अब हम discuss करेंगे गोगा जी के बारे में यह गोगा जी की तस्वीर आप देख सकते हैं यहाँ पे आप नीचे देख रहे होंगे कि गोगा जी को जाहर वीर लिखा हुआ है जाहर वीर गोगा जी जो गोगा जी का जाहर वीर नेम था यह नेम दिया था महमूद गजनवी ने गोगा जी को जाहर वीर जो नेम दिया था महमूद गजनवी ने दिया था आगे चलते हैं गोगा जी वस बोन एट दद्रेवा दद्रेवा में इनका जनुवा जो चूरू में इस्तित है और इनका जनुवा था 986 AD में इसके बाद दद्रेवा में कहा है इनके पिताजी टरकिश इन्वेडर्स थे उनके खिलाफ युद्ध करते वे शहीद हो गए इनके पिताजी के नाम था जेवर इनके माता के नाम था बाचल इनकी वाइफ के नाम था केलम दे प्लीज नोट डाउन ये डीटेल बहुत इंपोर्टेंट है पूचा जा सकता है एक और चीज पूची जाती है ऐसा माना जाता है कि जो केलम दे थी ना इनकी वाइफ वो पाबुजी की भतीजी थी ठीक है पाबुजी एक अन्य लोग देव था वो पाँच पीरों में आते हैं उनकी भतीजी थी केलम दे जिन से इनका विवा हुआ था ठीक है और इनके पुत्र का नाम था केसरिया जी ये एक और नोट कर ले आप इनके जो इनका जो सन था उनका नाम था केसरिया जी और गोरकनाद जी इनके गुरू थे जो आपको दिख रहा ना गोरकनाद जी इनके गुरू थे और महमूद गजनवी से इनका युद्ध वा था ठीक है तो ये सब facts है जो पूछे जाते है डारेक्ली इन एक्जाम जब इनके father की death हो गई तो ये ruler बने वहां के दद्रेवा के आगे चलते है property dispute था इनका cousin urgent surgeon के साथ अब हम बात करेंगे कि जब ये युद्ध में गए urgent surgeon के खलाफ ने उने लड़ाई करी उसमें महमूद गजनवी बिते और जब इन्होंने लड़ाई करी तो इनका जो है मतलब इनका सिर कटके चूरू या दद्रेवा में गिर गया और धर जो है वो हनमानगड में जाके गिरा जहां पे धर गिरा उस जगह को तो हम बोलते है धुर मेडी और वो धर जो है गोगा मेडी नोहर हनमानगड एक जगह वहां पे गिरा था उस जगह को हम धुर मेडी बोलते है और जहां पे उनका सिर गिर गया बेसिकली वो गोगा मेड़ी बोला जाता है, नोहर हनमानगड में जगा, अब इनका मेला काब भरता है, ये काफी पूछते हैं, इनका मेला आता है भादरपत किष्ण नव्मी को, ये आप देख सकते हैं, तो जो थर्ड लाइन है, भादरपत किष्ण नव्मी is celebrated as गोगा नव्मी in गोगा म प्रेडी हनमानगड में तो बेसिकली इनका मेला काफी बड़ा बढ़ता ही है लेकिन औलवर राजस्थान में गोगा नुमी मनाई जाती है अब हम बात करेंगे कि जो इनके वर्शिप करते हैं वो खेजडी वरक्ष के नीचे करते हैं एक चीज आपको ध्यान अकने खेजडी वरक्ष का दूसरा नाम शमी भी है और इनकी जो पूजा होती है खेजडी वरक्ष के नीचे होती है जनरली मतलब जादतर केसे में इनकी जो पूजा खेजडी वरक्ष के नीचे होती है और जो पत्थर होता है उस पे स्नेक बना होता है जब भी जिस भी जैसे खेजडी के प्रिक्षी को नीचे पत्तर रखाएं पे स्नेक बनाओगा जहां पर बिन की पूञा स्थाल होगा आगे चलते हैं तो और एक जय सका जैसे और किसी को शापन नि God था कि हम सर्प सर्पों से अप्नी रक्षा कर सके हैं कि गोगा जी हिंदु जो है गोगाजी को नागराज की तरह पूछते हैं और जो मुसलिम से गोगा जी को फोग पीर की तरह पूछते हैं गोगा जी में थान प्रिंसिपल सीड जो है वो गोगा मेड़ी हनमानगड में है ठीक है मतलब ऐसा माना जाता है जो तर्किश आकर्मन थे तुर्की जो हमले हुए थे दद्रेवा चूरू में उनसे ग्यारा बार रक्षा करीती गोगा जी ने ठीक है दद्रेवा की तुर्की हमलों से ऐसा माना जाता है अब हम आगे आते हैं यह जो important facts है गोगा जी के बारे में यह आपको remember रखने है पहला इनका birthplace है तो दद्रेवा और दद्रेवा का है इन चूरू district of राजस्थान फिर जो है इन इनके बारे में जो कता हैं कि यह सापों से रक्षा करते तो protects from snake bites okay then यह died समाधी का है इनकी तो गोगा मेडी इन हनुमानगर डिस्ट्रिक्ट जहां इनका धड़ गिरा था ठीक है जहां मेडी में मंदिर का निर्मान किस नहीं किया था फिरोज शात तुगलक ने करवाया था उस पर बिस्मिल्ला अंकित था लेकिन जो लेटेस्ट उसका स्वरोब दिया वो दिया था मतलब लेटेस्ट जो changes कि थे वो King Ganga Singh ने किये थे अर्लियर अगर पूछ ले कि King Ganga Singh से पहले उस temple का जो मगबरे जैसा था वो temple उसका निर्मान किस ने करवाया था तो हमें लिखना पड़ेगा फिरोज शात तुगलक ने करवाया था अब villages जो भी राजस्तान villages होते हैं तो खेजडी के निचे इनकी थान होती है जिसकी पूजा की जाती है तो यह हमारा final slide है हमारी तो इनके मेले के बारे में देख लेते हैं हर वर्ष को मेला इनका आयजूत होता है गोगा मेडी में 9th day of dark half कृष्ण पक्ष के 90 दिन से भादपद मन्त के 11 दित तक ठीक है इसके बाद हम आते हैं इनके फड़ इनके फड़ के में कौन से musical instrument ठीक है कौन से वाद दियंत्रों का यूज करते हैं तो डमरुन माडल का यूज करते हैं और जो भी farmers होते हैं ना किसान होते हैं तो नो गाठे बानते हैं गोगा रखडी बोलते हैं से ताकि अच्छी फसल ह ठीक है तो गोगा रखडी के बारे में आपको याद रखना है कि हल और हाली होती है किसान के पास उसके ओपर यह बानते हैं जुताई शुरू करने से पहले ताकि फसल अच्छी हो ठीक है और एक इनको जो इनका गोड़ा था वो ब्लू होर्स उसको बोलते हैं इनके हाथ मे जो है भाला होता है और स्नेक के साथ इनकी फोटो होती है तो यह गोगा जी के बने अदर फैक्ट्स है इसके अलाव में एक दो फैक्ट्स और बता देता हूं यह बैसिकली लेजंड से मतलब कता हैं हैं ऐसी कि जब इन्होंने केलमदे के साथ विवा किया था तो उस विवा के देवता प्रकट हुए और गोगा जी को नागो का देवता होने का वर्दान दिया ठीक है तो यह कथा की तरह आप सुन दीजिए अगर इसमें से कुछ बन जाते था आप एक्जाम में उसको राइट आंसर लगा सकते हैं तो यह आपका पूरा गोगा जी के बारे में था यह केवल मैंने गोगा जी के बारे में बनाया है अगर आपको यह पसंद आया तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताना अगर इसमें कुछ कमी लगे तो वो भी मुझे बता देना ताकि मैं नेक्स लाइट जो भी बनाओ उसमें एड़ कर दूँ तो अगर आप इस सीरीज को ज्यादा प्रमोट करोगे तो मैं ऐसी और सीरीज लाओंगा फॉर इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स जिनके पास कंटेंट पहले बहुत कमें राजस्थान में थेंक्स फॉर वाचिंग